इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Doctor Reckeweg Mercurius Sol Dilution 200 CH को मर्क्यूरियस हाइड्रागायरम या क्विकसिल्वर के नाम से जाना जाता है। यह उपाय अवक्षेपित पारा के पाउडर से बनाया जाता है, जो इस दवा को सुरक्षित और एक बेहतरीन चिकित्सीय दवा बनाता है। इस उपाय के ये लाभ सबसे प्रमुख हैं जब रात में पसीने के दौरान, बिस्तर की गर्मी में और ठंडे नम मौसम में लक्षण बढ़ जाते हैं। इसके अतिरिक्त यह उपाय उन लोगों के लिए उपयुक्त है जो मामूली तापमान परिवर्तन के प्रति बेहद संवेदनशील हैं और दुर्गंधयुक्त स्राव और अल्सरेशन, रक्तस्राव और ऊतक हानि की प्रवृत्ति का अनुभव कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, आंखें। यह आंखों में जलन के प्रबंधन के लिए फायदेमंद है, खासकर जब जलन और संक्षारक निर्वहन के साथ होता है। उन व्यक्तियों के लिए उपयुक्त है जो आग या धातु ढलाई के पास काम करते हैं। दो, नाक। ये दुर्गंधयुक्त और खूनी स्राव के साथ नाक से खून बहने, साथ ही नाक की हड्डी की सूजन और विनाश और सूरज की रोशनी के संपर्क में आने वाली छींक को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करता है। यह नाक से पीले हरे दुर्गंधयुक्त मवाद जैसे स्राव, रात में नाक से खून आने और सड़ने वाले बलगम के प्रचुर मात्रा में स्राव को कम करता है। तीन, कान। यह उपाय गाढ़े, पीले, बदबूदार और खूनी कान के स्राव के मामलों में मदद करता है और कान के दर्द को कम करता है, खासकर जब बिस्तर की गर्मी से बदतर हो जाता है और चिपकने वाला दर्द होता है, साथ ही बाहरी कान नहर में फोड़े की उपस्थिति होती है। चार, मुंह। यह अत्यधिक लार को कम करता है, मसूड़ों को स्पंज की तरह नरम करता है और बहुत नम, पीली और ढीली जीभ के साथ साथ सांसों की दुर्गंध को भी ठीक करता है। पाँच, पेट। ये ठंडे तरल पदार्थों की तीव्र प्यास, निरंतर भूख और छूने पर पेट की संवेदनशीलता, साथ ही हिचकी और उल्टी के मामलों को नियंत्रित करता है। छह, हाथ पैर। ये हाथों में कांपना और पक्षाघात, साथ ही हड्डियों के दर्द और अंगों की परेशानी से राहत देता है, खासकर जब रात में बदतर हो। सात, त्वचा। ये बिना राहत के अत्यधिक पसीना आने की सामान्य प्रवृत्ति को नियंत्रित करता है और खुजली को संबोधित करता है जो बिस्तर की गर्मी से बढ़ जाती है। आठ, बुखार। यह उपाय बिना किसी राहत के बुखार के दौरान बढ़े हुए पसीने को कम करता है और शरीर के विभिन्न हिस्सों में बारी बारी से होने वाली गर्मी को नियंत्रित करने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।